Hello friends, मैं हूँ गीत। स्वागत है आप सभी का मेरे channel gardening with Geet Kumar में। कुछ विंटर flowering plants के पौधे लेकर आई हूँ, जो कि सर्दी, ऐसे पौधे जो सर्दियों में ही flowering करते हैं। अच्छा लगे वीडियो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे channel gardening with Geet Kumar को। तो फ्रेंड्स, आज का जो पहला पौधा है ये देखिए, सबसे खूबसूरत पौधे हैं जो सर्दियों में जितने भी flowering plants और जो सो plants आते हैं उसमें से सबसे ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाले पौधों में से एक पौधा है पॉइंसेटिया का प्लांट। इसमें बहुत सारे रंग आप लोगों को मिल जाएंगे। इसकी खास बात ये होती है कि इसमें flowering तो आते हैं लेकिन बहुत छोटे-छोटे साइज़ के आते हैं, लेकिन इस प्लांट की खूबसूरती जो है पूरी तरह से पत्तियों पे डिपेंड करती है, क्योंकि इसकी पत्तियां जो होती है, नई पत्तियां जो निकलती है वो इस तरह की निकलती हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे। इसकी पुरानी जो पत्तियां हैं फ्रेंड्स ग्रीन कलर की हैं, हरे रंग की हैं, और जो नई पत्तियां निकल रही हैं वो बिल्कुल रेड कलर की हैं। तो ये जो प्लांट है इसकी खूबसूरती इसकी पत्तियों से ही होता है। तो बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, अगर आप लोगों ने नहीं लिया तो आप लोग भी ख़रीदें। कटिंग से बहुत आसानी से लग जाता है ये पौधा। और गमले की मिट्टी इसकी हमेशा हल्की बना के दें, जैसे अगर एक हिस्सा मिट्टी लिया हो तो उसके साथ रेत, बालू, बजरी भी जिसको बोलते हैं वो मिला सकते हैं एक हिस्सा। गोबर की पुरानी खाद या वर्मी कंपोस्ट हो तो वो मिला सकते हैं। अगर आप लोगों के पास रेत नहीं है फ्रेंड्स तो आप इसमें कोकोपीट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था पॉइंसेटिया, और इसकी जो प्राइस थी फ्रेंड्स ये साढ़े तीन सौ का मिला था मुझे, तीन साढ़े तीन सौ का इसी के आसपास इसका रेंज होता है। आप लोगों को किसी भी नर्सरी में आसानी से मिल जाएगा। नेक्स्ट जो प्लांट है क्रिसेंथेमम का फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे कलर्स आते हैं। मेरे पास अभी दो कलर अवेलेबल हैं, एक वाइट है ये देखिए, और एक और कलर अभी है ये देखिए फ्रेंड्स, मजेंटा कलर है। बहुत खूबसूरत है। इस पौधे की खास बात ये होती है कि इसके जो फ्लावर्स होते हैं बहुत लंबे टाइम तक टिकते हैं, बहुत लॉन्ग लास्टिंग फ्ला-, flowering plant है। एक बार फूल आ जाते हैं तो लगभग एक आध महीने तक पूरी तरह से पौधों में भरे रहते हैं और पौधों में भर भर के flowering होती है। इसकी खास बात यह है, कुछ पौधे तो ऐसे भी होते हैं जिसमें सिर्फ फ्लावर्स ही दिखेंगे, सिर्फ फूल ही फूल दिखते हैं, इसमें पत्तियां दिखती नहीं है। तो बहुत अच्छा प्लांट है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं लिया है विंटर flowering plant तो क्रिसेंथेमम को उसमें ज़रूर ऐड करें। क्रिसेंथेमम क्या फ्रेंड्स, इसमें जितने भी पौधे हैं सारे लेने लायक हैं, सारे खूबसूरत हैं। आप लोग ये भी सारे पौधे ख़रीद के लगा सकते हैं, किसी भी नर्सरी में आसानी से मिल जाएगा। और नेक्स्ट जो प्लांट है फ्रेंड्स ये देखिए, डालिया की एक डॉर्फ वैरायटी है जिसे पॉम पॉम वैरायटी भी कहते हैं, और ये डीप रेड कलर का है। ये इतने ही साइज़ के इसके जो फूल आते हैं, इतने ही छोटे-छोटे साइज़ के फूल आते हैं इसमें, और कलर इसमें आप लोगों को बहुत सारे मिल जाएंगे। तो डालिया की वैरायटी थी dwarf variety, pom pom variety. इसमें एक और कलर है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये डीप मरून है जो कि बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, और पौधा छोटा ही रहेगा और फ्लावर्स भी इतने छोटे ही आएंगे।
तो बहुत ही खूबसूरत प्लांट्स हैं और इसके अलावा एंथूरियम का प्लांट, इसमें और भी कलर आते हैं, पिंक, वाइट इस तरह के। तो बहुत खूबसूरत Indoor Plants होते हैं ये बेसिकली। और इसमें जो पॉटिंग मिक्स बनाए फ्रेंड्स, ये देखिए परलाइट, कोकोपीट इस तरह से मिला के इसमें तब लगाएं, वरना इसकी जड़ें बहुत जल्दी सड़ जाती हैं। और इसी तरह से इसमें फ्लावर्स आते हैं, ये देखिए फ्रेंड्स। तो बहुत सुंदर प्लांट है। और पॉम-पॉम की एक और वैरायटी है जो कि विंटर flowering Plants होते हैं। येलो कलर फ्रेंड्स, ये देखिए, ये येलो कलर का है। इसका भी पौधा काफ़ी छोटा है, इसमें भी काफ़ी बर्ड्स बन रहे हैं। तो बहुत ही खूबसूरत पौधा है। ये था क्रिसैंथेमम। तो यही कुछ विंटर flowering Plants है अभी मेरे पास। इसके अलावा गेंदे के भी पौधे हैं, काफ़ी वैरायटीज़ है गेंदे की। तो यही कुछ पौधे थे विंटर flowering Plants के मेरे। अगर आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे channel Gardening with Geet Kumar को। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye friends, take care.